आज के टाइम पे YouTube चैनल बनाना उतना आसान है जितना आसान आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन करने में लगता है, मतलब बहुत आसान। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम ये आती है कि जब आप अपने वीडियोस के description में अगर कोई भी एक्सटर्नल लिंक ऐड करते हैं, जैसे इंस्टाग्राम का लिंक ऐड करते हैं, तो आप लोग को एक एरर शो करता है, एक इस तरीके का नोटिफिकेशन शो करता है और आपका जो लिंक है वो काम नहीं करता है, कोई उस पर क्लिक नहीं कर पाएगा। तो ये जो एरर है मेरे youtube चैनल के भी साथ हो रहा था। ये जो चैनल मैं आप लोग को साइड स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, इस चैनल के साथ सेम प्रॉब्लम था। मैंने चैनल बनाया, इसके वीडियोस के description में मैं कोई भी एक्सटर्नल लिंक ऐड करता था, जैसे कोई भी एप्लीकेशन का लिंक डाल दिया तो वो लिंक काम नहीं करता था। तो यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे अभी अगर एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और इसके description में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग सोशल मीडिया का लिंक ऐड किया है, लेकिन ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है। देख सकते हैं कहीं भी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है। लेकिन अगर आप न्यू youtube चैनल बनाएंगे और उसके अंदर कोई भी एक्सटर्नल लिंक ऐड करते हैं तो यहाँ पे ऊपर में आपको एक नोटिफिकेशन शो करता है और आपके वीडियो के अंदर जो भी मतलब लिंक आपने ऐड किया वो काम नहीं करता है। तो इसको ठीक कैसे करना आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को पूरा दिखाऊंगा। और जैसे मैंने ठीक किया वैसे आप भी अपने youtube वीडियोस का जो description का लिंक है उसको सही कर सकते हैं। आप जो भी लिंक डालेंगे वो काम करेगा, लेकिन कैसे करेगा चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना, आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। लेकिन एक आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है। तो जैसे आप क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं तो इस तरीके से ऑप्शन आप लोग को मिलता है। तो यहाँ पे youtube का जो आइकन देखने के लिए मिलता है इस पर क्लिक करना है, या फिर आप youtube डॉट कॉम भी सर्च कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मेरा थोड़ा नेटवर्क स्लो है तो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से youtube ओपन हो जाता है। तो आपको क्या करना, मैं आप लोग को जूम करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा जूम करते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं मेरे चैनल का जो प्रोफाइल देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है youtube स्टूडियो का। तो आपको क्या करना है, इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और पहला जो ऑप्शन आपको मिलता है open in new tab in group का, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ दो youtube का लोगो दिख रहा है। तो अभी फर्स्ट लोगो पे क्लिक है तो आपको क्या करना, सेकंड youtube का लोगो मिलता है उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे सेकंड लोगो पे क्लिक करते हैं तो आपकी youtube चैनल का जो स्टूडियो है वो क्रोम ब्राउजर में यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे चैनल का ओपन हो गया है क्रोम ब्राउजर मतलब वाई स्टूडियो। अब यहाँ पे आप लोग को क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं आप लोग को जो दिखा रहा हूँ यहाँ पे आपको एक सेटिंग करना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो सेटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है नीचे साइड में, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे एक पॉपअप विंडो इस तरीके से मतलब ओपन होता है। तो यहाँ पे जो चैनल का ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलता है। तो जो तीसरा ऑप्शन है फीचर एलिजिबिलिटी का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोग को तीन ऑप्शन मिलता है। तो आपको क्या करना है, ये तीनों ऑप्शन को आपको एनेबल करना है। देख सकते हैं पहला भी एनेबल्ड है, उसके बाद दूसरा भी एनेबल है और तीसरा भी एनेबल है। और यहाँ पे आपका अगर लिंक काम नहीं कर रहा है, वहाँ पे एक एरर शो हो रहा है जो मैं आप लोग को साइड में दिखा रहा हूँ, इस तरीके से एरर आ रहा है। तो ये जो तीसरा ऑप्शन है ये आप लोग का एनेबल नहीं होगा और इसको आपको एनेबल करना पड़ेगा। तो एनेबल कैसे करना है, तो इसके लिए तीन ऑप्शन मिलता है, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे एनेबल के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग को कुछ ऑप्शन मिल रहा है। तो तीन तरीका है जिससे आप ये जो तीसरा ऑप्शन है इसको एनेबल कर सकते हैं। तो पहला तरीका क्या है, तो पहला तरीका यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिल जाता है कि यहाँ पे सबसे पहले तो आप Video verification से आप इसको एनेबल कर सकते हैं। मतलब Video verification में क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे Video verification का ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद youtube आपके मेल में आपको एक लिंक भेजेगा, उसमें क्लिक करना है और Video verification करना है। उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। उसके बाद इस तरीके से मोबाइल रखना है और इस तरीके से आपको साइड प्रोफाइल दिखाना है, फिर ऊपर नीचे करके आपको अपना सर दिखाना है, ताकि youtube को लगे कि आप जो बंदे हैं मतलब रियल बंदे हैं, बस वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद तीसरा दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है वैलिड आईडी का। तो वैलिड आईडी का अंदर है कि आपका यहाँ पे जो भी मतलब डॉक्यूमेंट है उसे आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। पैन कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है या फिर पासपोर्ट है, उसे वेरीफाई कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन मिलता है चैनल हिस्ट्री का। और अगर आप यहाँ पे ती, तीसरा ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पे टिक है, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं टिक है, मतलब तीसरा ऑप्शन से ही मेरा जो चैनल है ये वेरीफाई हुआ है। इसमें आपको कोई भी Video verification नहीं करना, कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट नहीं करना है, यहाँ पे वेरीफाई हो जाता है। लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, इसमें टाइम लग जाता है। अब टाइम कैसे लग जाता है, तो यहाँ पे आपको क्या करना, मैं आप लोग को दो काम बता रहा हूँ। ये दो काम करके आपको अपने youtube चैनल पे छोड़ देना, ताकि ये जो ऑप्शन है चैनल verification, ये चैनल हिस्ट्री से यहाँ पे वेरीफाई हो जाए। तो वो कैसे करना है, तो आपका जो चैनल आप बना रहे हैं अभी उसमें आप वीडियोस अपलोड करेंगे तो यहाँ पे आपको उसमें कम से कम दो से तीन वीडियो आपको अपलोड करके छोड़ देना है। जैसे यहाँ पे देखिए, मैंने इस चैनल में क्या किया था, मैंने youtube का कोर्स जो बना रहा था उसी कोर्स का मैंने यहाँ पे तीन वीडियो अपलोड कर दिया और उसका जो भी टाइटल टैग description है वो भी मैंने यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे ये मैंने तीन वीडियो डाल करके छोड़ दिया और इस ईमेल आईडी से जो मैं मैंने यहाँ पे नया चैनल बनाया, इस ईमेल आईडी से आपको क्या करना है, youtube पे जाकर के कुछ वीडियोज देखना है, सर्च करके कुछ वीडियोज देखना है या फिर youtube पे कुछ भी वीडियो देखना है इस ईमेल आईडी से। अब इतना करके आपको छोड़ देना है, मतलब आपको दो महीना छोड़ देना है। दो महीना बाद क्या होगा कि यहाँ पे जो चैनल हिस्ट्री होता है, चैनल हिस्ट्री से आपका जो चैनल है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो ये कैसे होगा, तो ये दो महीना के बाद ही होगा, मतलब दो महीना वेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप दो महीना वेट नहीं करना चाहते तो यहाँ पे आपको क्या करना है, Video verification से आप वेरीफाई कर सकते हैं, तुरंत हो जाएगा। या फिर वैलिड आईडी मतलब डॉक्यूमेंट से अगर वेरीफाई करना चाहते हो तो उसमें भी तुरंत हो जाएगा। तो ये दो तरीका है जिससे, मतलब ये तीन तरीका है जिससे आप ये जो तीसरा ऑप्शन है इसको आप यहाँ पे एनेबल कर सकते हैं। और मैंने आप लोग को बताया कि जब तक आप इस तीसरे ऑप्शन को एनेबल नहीं करेंगे तब तक आप अपने वीडियो में अगर कोई भी एक्सटर्नल लिंक ऐड करेंगे तो इस तरीके का एरर शो होगा और आपका जो लिंक है वो उस पर कोई भी क्लिक नहीं कर पाएगा। तो ये प्रॉब्लम होता है। तो सारा कुछ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। लेकिन फिर भी अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है या फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, जानकारी सही लगी हो तो आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।